कभी वो पैरों में घुंघरू बांधकर अपनी सुरीली आवाज से ऊंचे लोगों की महफिलें रोशन किया करती थी, लेकिन वक्त जब करवट लेता है तो देवता भी नहीं बचते। फिर आम इंसान भला कैसे वक्त की मार से बच पाए। महफिलें रोशन करने वाली गौहरबानों कभी बंदूक थामकर बीहड़ की चीखों की सबूत बनेगी, ये उसने कभी नहीं सोचा था। चलिए आज crime tak पर बात करें। महफिल की गजल से बीहड़ की दहाड़ बनी गौहरबानों यानी डाकू पुतलीबाई की। पुतलीबाई का जन्म साल उन्नीस सौ छब्बीस में मध्य प्रदेश के मुरैना जिले में हुआ था। वो बचपन से ही नाचने गाने की शौकीन थी, तो धीरे धीरे वो पूरे मौरेना की शान बन गई। लोग दूर दूर से उसका नाच देखने आया करते थे। गौहरबानों का नाम चारों तरफ छा गया। इस नाच गाने से पुतलीबाई पर अब पैसों की अंधाधुंध बारिश होने लगी, लेकिन जल्द ही ये शोहरत उसे chambal की बीहड़ में खींच ले गई। उस वक्त धौलपुर से सटे बीहड़ों में डाकू सुल्ताना का आतंक था और उसी सुल्ताना को पुतलीबाई से मोहब्बत हो गई। सुल्ताना की ऐसी मोहब्बत के चलते वो पुतलीबाई को धमका कर अपने साथ chambal ले आया और एक रोज पुतलीबाई भी सुल्ताना की आशिकी के पीछे हार गई। उसने सुल्ताना की मोहब्बत को तो कबूल कर लिया, लेकिन उसके काम से वो दोस्ती नहीं कर पाई, इसलिए वो वापस अपने घर आ गए। गांव लौटते ही पुलिस ने उसे पकड़ लिया और डाकू सुल्ताना के राज जानने के लिए टॉर्चर करने लगी। पुतलीबाई पुलिस से डरकर वहां से भाग निकली और फिर डाकू सुल्ताना के पास ही चली गई। अब दोनों chambal में एक साथ रहने लगे, लेकिन एक दुश्मन की चाल के चलते डाकू सुल्ताना पुलिस के हाथों मारा गया। उसके बाद पुतलीबाई ने अपने हाथों में बंदूक थाम ली और अपने पति के हत्यारे से एक एक कर बदला लिया। गैंग की लीडर बन अब उसने घरों में लूटपाट, अपहरण और कत्ल जैसे संगीन अपराध करने शुरू कर दिए। साल उन्नीस सौ सत्तावन में एक पुलिसिया मुठभेड़ में वो अपना एक हाथ गंवा बैठी, जिसके बाद पुतलीबाई एक हाथ से सटीक निशाना लगाने के लिए मशहूर हो गई। वो अपने एक हाथ से ही बड़े बड़े डकैतों को ढेर कर दिया करती। पुतलीबाई इतनी क्रूर हो गई कि अब वो महिलाओं की कानों की बालियां लूटने के लिए उनके कान तक उखाड़ लिया करती। लेकिन साल उन्नीस सौ अंठावन में एक बड़े ऑपरेशन को अंजाम देने की कोशिश में लगी पुतलीबाई अपनी गैंग के साथ पकड़ी गई और जब उसने भागने की कोशिश की तो पुलिस की गोलियों का शिकार हो गई।